Everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका Cooking Passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ नई recipe शेयर करने के लिए लेकर आ गई हूँ। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए recipe बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ दही भल्ला की recipe शेयर करूंगी और मैं आपको बताऊंगी टिप्स के साथ कि कैसे इसे बनाते हैं। जो परफेक्ट तरीका होगा वो आपके साथ शेयर करूंगी, जिससे आपके दही भल्ला रुई जैसे नरम माउथ मेल्टिंग बनेगी कि मुंह में रखते ही घुल जाने वाले। मैंने ये हाफ कटोरी मूंग दाल ली है और हाफ कटोरी मैंने उड़द दाल ली, इसे मैंने ओवरनाइट सोक कर लिया है। और देखिए ऐसे ये टूट रही है बीच से, तो समझिए परफेक्ट सोक है। आप इंस्टेंट सोक करना चाहें तो इसे तीन से चार घंटे गुनगुने पानी में सोक कर लें। और आप छिलके वाले लें तो अच्छे से छिलका इसका रिमूव कर दें। ये देखिए दोनों सोक हो गए। ये उड़द दाल है और मैंने मूंग दाल दोनों की क्वांटिटी सेम रखी है। पर ज़्यादातर लोग उड़द दाल से बना लेते तो उनका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता और इतने फ्लफी भी नहीं बनते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप दोनों दाल मिक्स करके ही बनाएँ। मेरे चैनल पर मूंग दाल से बना हुआ ओनली दही भल्ला भी अपलोड है, आप चेकआउट कर सकते हैं। मैंने इस कटोरी से ही हाफ कटोरी दोनों दाल ली हैं। आपको मेजर का पूरा ध्यान रखना है और मैं टिप के साथ आपको शेयर करूँगी फ्राई भी कैसे करना है, सारे टिप आपको दूंगी कि कैसे आपको बनाना है। तो आप वीडियो को स्किप मत करना, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Holi special recipe और भी अपलोड हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। मैंने ये दही लिया है, आपको खट्टे दही का यूज नहीं करना है, ये भी मेरा भी ये फ्रेश दही है। रेगुलर सॉल्ट लिया है मैंने और थोड़े से मसाले स्प्रिंकल करने के लिए ब्लैक सॉल्ट, रेगुलर सॉल्ट और मैंने ये जीरा पाउडर लिया, इसमें मेरा धनिया पाउडर पहले से ही ऐड है, दोनों रोस्टेड हैं ये। आप अलग से भी धनिया पाउडर रोस्ट करके ले सकते हैं अगर आपके पास जीरा पाउडर ओनली हो तो। चाट मसाला लिया है मैंने, तीखी लाल मिर्च, आप इनको सब मिक्स करके भी ले सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं इन मसालों की क्वांटिटी को। ये मैंने इमली की चटनी ली है, पुदीना और हरी धनिया की चटनी, ये मेरी होम मेड है। और मैंने ये शुगर पाउडर लिया है, ये घर पे ही मैंने ग्राइंड करके बनाया है। मैं इसे दही में ऐड करूँगी। और मैंने ये इनो सैसे लिया है, फ्रेंड्स मार्केट में ईजिली मिल जाता है, बट अगर आपको ना मिले तो आप किचन में सबके सभी के बेकिंग सोडा होता है, बेकिंग सोडा का यूज कर सकते हैं, बट आपको दो पिंच ही ऐड करना है। मैं आपको परफेक्ट मेजर और रेशो के साथ शेयर करूंगी, जिससे आपके दही भल्ला आपके परफेक्ट ही बनेंगे, बट आपको वीडियो नहीं स्किप करना है, जिससे आप अच्छे से समझ पाएंगे। और आप ग्राइंडिंग जार में दाल को हम डाल देंगे। और आप देखा आपने, मैंने पानी को नहीं ऐड किया, आपको विदाउट पानी के इसे पीसना है, जिससे दाल आपकी थोड़ी ड्राई रहेगी। जब हम इसमें नमक ऐड करेंगे नहीं बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी अगर हम पहले से ही पानी इसमें ऐड करेंगे। और अब आपको दिखाती हूँ इसका टेक्सचर आपको कैसे चेक करना है। ऐसे दो फिंगर के बीच में हमको चेक करना है, अगर बड़े बड़े दाल के चंक्स लग रहे हों तो आप फिर से इसे ग्राइंड कर लें, और बट आपको इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देना है, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है। मैं आपको बताती हूँ अभी कितना ऐड करना है। मैंने एक छोटा टेबल स्पून लिया है, उससे ही मैंने टू टेबल स्पून जितना है देखिए इससे डालकर मैंने इसे दोबारा से ग्राइंड कर लिया। बट आपको बताती हूँ फिर से मैं टिप देती हूँ, दाल को फिर भी आपको चेक करना है ऐसे फिंगर के बीच में। अगर आपको उसका थोड़ा ऐसे दरदरा टेक्सचर फील हो तो समझिए वो परफेक्ट है। बहुत ज़्यादा फाइन भी नहीं पीसना है आपको, नहीं तो आपका दही भल्ला अच्छा नहीं बनेगा। आपको थोड़ा उसका टेक्सचर दरदरा ही होना चाहिए। और चलिए अब थोड़ी सी मेहनत कर लेते हैं, सिर्फ दो से तीन मिनट आपको मेहनत करनी है। देखिए एक ही डायरेक्शन में ऐसे फेंट लेना। पहले आपको येलो दिख रही थी ना दाल, अब आपको लग रहा होगा मैंने मक्खन ले लिया, नहीं फ्रेंड्स ये मक्खन नहीं दाल ही है। सिर्फ मैंने दो से तीन मिनट फेंटा है और देखिए कितनी फ्लफी हो गई, इसकी क्वांटिटी भी आपको डबल लग रही होगी। चलिए अब फिर से हम इसे एक और प्रोसेस टेस्ट से पास कर देते हैं कि पास हुई कि नहीं। ये देखिए मैंने पानी में ड्रॉप डाला तो फ्लोट हो रहा, परफेक्ट है, तैयार है बनाने के लिए दही भल्ला। तो चलिए बनाते हैं। अब इसमें हम इनो ऐसे डाल देंगे और वन टीस्पून जितना पानी, जिससे एक्टिवेट हो जाएगा। अगर आप इसी स्टेज पे बेकिंग सोडा डालना चाहते हो तो उसमें भी वन टीस्पून पानी डालकर एक्टिवेट कर लें और थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप नमक का टेस्ट अपने अकॉर्डिंग रखें, बट बहुत ज़्यादा नहीं डालें, मैं आपको सजेस्ट करूँगी, क्योंकि अभी और जगह पर ही हम इसमें नमक का यूज़ करने वाले हैं। तो चलिए अब फ्राई करने का प्रोसेस बताती हूँ कि कैसे फ्राई करना है। मैंने गैस को ऑन करके कढ़ाई रखा, उसमें मैंने ऑयल डाला है। बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज आपको नहीं करना है और गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, हाई टू मीडियम, और मीडियम गर्म ऑयल में ही डालना है। बहुत ज़्यादा हाई पर डालेंगे तो ऊपर से फ्राई हो जाएंगे, अंदर से कच्चे रहेंगे। लो पर डालेंगे तो दही भल्ला फूलेगा नहीं, तो आपको मीडियम ऑयल में ही डालना है, मीडियम गर्म ऑयल में। और पहले हाथों पे थोड़ा सा पानी लगा लेना, मैंने आपको दिखाया है। और ऐसे साइड में करते हुए उठाना, इससे क्या होगा, शेप बनेगा प्रॉपरली, गोल शेप आ जाएगा। तो ये प्रोसेस भी आपको ज़रूर करना है। और देखिए ऐसे डालना है और आपके कढ़ाई पैन में जितने आए उतने ही आप एक बार में डालें। ईजिली फ्राई करने के लिए आपको उतनी क्वांटिटी में ही डालने। और अब इसका गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम कर देंगे, जिससे लो टू मीडियम पे ये अच्छे से अंदर तक फ्राई होंगे। और थोड़ा थोड़ा स्पून से इस पर ऑयल डाल देंगे। अब आप सोच रहे होंगे मैम अगर ऊपर से ही डालना तो ज़्यादा क्वांटिटी में ऑयल डालें, नहीं, ज़्यादा क्वांटिटी में आपको नहीं डालना है, क्योंकि इससे फिर इनका शेप नहीं बनेगा। क्योंकि अगर ये ऊपर फ्लोट होंगे, हम डालते ही ऊपर फ्लोट होने लगेंगे तो इनका शेप बिगड़ेगा। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कम क्वांटिटी में थोड़ा ऑयल डालें, बहुत कम क्वांटिटी में भी नहीं डालना है। देखिए प्रॉपरली कितना गोल गोल बने हैं ना। थोड़ी थोड़ी देर पर इनको हम लाइट गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं सेकेंगे। और इनको लड़ते पड़ते रहना, जिससे बराबर से ये सेकेंगे, ऐसा नहीं कहीं से डार्क फ्राई हो गया कहीं से कम फ्राई हुआ। और कम ऑयल डालने पे ये होता है इनका शेप नहीं बिगड़ता है, क्योंकि अगर ज़्यादा ऑयल में हम डालेंगे तो फ्लोट होने लगते हैं तो इनका शेप बेकार हो जाता है, इनमें नोक सी बन जाती। और देखिए मैंने निकाल लिया फ्राई करके। और चलिए अभी हम आगे का प्रोसेस आपको बताते हैं क्या करना है। अब मैंने ये नॉर्मल पानी ही लिया है, इसमें हम दो पिंच जितना हींग डाल देंगे। फ्रेंड्स आप हींग ज़रूर डालें, इससे फ्लेवर भी इन्हेंस होगा और डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छी होती है, क्योंकि उड़द दाल से बना रहे हैं तो उड़द दाल थोड़ा डाइजेस्ट नहीं होती है, तो उसके लिए भी अच्छी होती है। तो मैं सजेस्ट करूँगी आप ज़रूर डालें, बट आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और मैंने नमक डाल दिया है हाफ टी स्पून जितना। और मिक्स करने के बाद इसमें मैंने भल्ला डिप कर दिए हैं और इसके ऊपर थोड़ा सा वेट रख दूंगी जिससे ये डिप रहेंगे। आप इसे आधा घंटा के लिए ओनली सोक कर लें, बट मैं आपको इंस्टेंट करके दिखाऊंगी इन्हें सर्व की इंस्टेंट में भी कितनी जल्दी ये सोक हो गए हैं कि इतने माउथ मेल्टिंग और स्पंजी बने हैं। जितना टाइम हम दही को तैयार करेंगे, मैंने इसमें शुगर पाउडर डाल कर लिया है और इससे से फेंट कर इसको मिक्स कर लूँगी। चीनी की क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना मीठा दही आप खाना चाहते हैं। और दही आपका थोड़ा खट्टा हो तो ज़्यादा क्वांटिटी में चीनी को ऐड कर लें। ये देखिए मैंने वीडियो फ्रेंड्स बिल्कुल भी इन नहीं किया है। ये देखिए कितने स्पंजी कि तुरंत इनके अंदर कितना जल्दी पानी इन हो गया है, इतने सॉफ्ट हैं। अगर फ्रेंड्स मैं ज़्यादा तेज़ी से इन्हें प्रेस कर दूँ तो ये टूट जाएंगे, बट आपको भी नहीं करना, नहीं तो आप फ्रेंड्स को सर्व करेंगे तो फ्रेंड्स सोचेंगे आपने कैसे दही भल्ले बनाए, पहले से ही क्रैक हो रहे हैं। तो आपको हल्के हाथों से ही प्रेस करना है और आप इसे एक एक डिप करके ऐसे प्लेटिंग कर सकते हैं, या फिर आप प्लेट पे पहले लगा लें, ऊपर से भी दही डाल सकते हैं। फ्रेंड्स प्रेजेंटेशन करने का तो अपना अपना तरीका होता है, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग कर लें जैसे आपको सही लगे। और ऊपर से थोड़ी हम हरी चटनी डाल देंगे जो मिंट और धनिए वाली है, फिर इमली चटनी डाल देंगे। ये देखिए देखने में ही इतने आसम लग रहे हैं कि फ्रेंड्स देखकर ही मन कर रहा होगा खाएं हम इनको। तो आइए फ्रेंड्स आपका मोस्ट वेलकम है, आप सभी भी इंजॉय करिए बनाकर इस Holi. और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और थोड़े थोड़े मसाले डाल देंगे, आप सारे मसालों को एक साथ मिक्स करके भी डाल सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है, बट मैं अलग अलग डाल रही हूँ। और बच्चों के लिए बनाएं प्लेट तो आप चिली पाउडर ना डालें। ये देखिए, और फ्रेंड्स अभी आपको मैं कट करके दिखाऊंगी कि इतने ये सॉफ्ट हैं कि आपको देखते ही मुँह में पानी आ जाएगा, आपको लगेगा ही नहीं कि ये दही भल्ला, आपको लगेगा कि हम रसगुल्ला को कट करें। और थोड़े से मैंने अनारदाने लिए हैं और मैंने जो प्रोसेस बताया है और जो मैं रेशो आपके साथ शेयर किया, परफेक्ट रेशो के साथ शेयर किया और एक एक टिप दी है मैंने, उनको फॉलो करके आप बनाएंगे तो आपके भी इतने माउथ मेल्टिंग बनेंगे। और देखिए हमारी ये प्लेट तैयार है दही भल्ला की। तो आपको कैसी लग रही है? अगर आपको recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और के साथ शेयर करना, लाइक कमेंट भी करना। ये देखिए आपको कट करके दिखाती हूँ। देखिए मैंने सिर्फ थोड़ा सा ही इसमें स्पून टच किया फ्रेंड्स, ये तुरंत कट हो गया। आपको देख कर ही फील हो रहा होगा वीडियो में। ये देखिए कितना सॉफ्ट रुई जैसा नरम आ रहा ना फ्रेंड्स, देखकर मुंह में पानी। तो प्लीज़ ट्राई ज़रूर करना और recipe अच्छी लगी हो तो बनाने के बाद मुझे फीडबैक जरूर बताना कि आपको मेरी recipe कैसी लगी। आई होप फ्रेंड्स मेरी ये dahi bhalla recipe आपको पसंद आई हो तो बनाकर ट्राई करना, फीडबैक जरूर बताना। आपका कमेंट पढ़कर मुझे बहुत अच्छा लगता है। चैनल पर न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thanks for watching my video. Love you to family.